नमस्कार दोस्तों, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी अमेरिका गए थे और पहली बार इन पर्सन मिले यूएस प्रेसिडेंट Joe Biden से। इसी दौरे में पहली इन पर्सन मीटिंग भी हुई quad summit की, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान और इंडिया के बीच। यह दौरा काफी ऐतिहासिक था Indian media के लिए भी, क्योंकि शायद जितनी बेइज्जती Indian media को सहनी पड़ी इस दौरे में, शायद ही इतनी बेइज्जती उन्हें कभी सहनी पड़ी है।
इस वक्त सेकंड हमारे साथ स्नेहा दुबे यहाँ पर मौजूद हैं। मुझे पता है आप ऑफ ऑन रिकॉर्ड बात नहीं करना चाहेंगी।
No comments. हम लोग जो जो हमें बोलना था हमने ऑलरेडी बोल दिया है, प्लीज।
एक्साइटमेंट क्या है PM Modi के विजिट?
हमारे को बुलाया गया है, so we are here as a musician.
Coverage देखने की हम लोग कोशिश कर रहे थे कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे को कवर किया गया है, तो इसमें शायद मुझे लगता है अलग किस्म की कवरेज होगी।
खैर, ये सब चीजें तो चलती ही रहेंगी, लेकिन इस Quad का मतलब क्या होता है, इस quad summit के क्या मायने हैं अगर हम जियोपॉलिटिक्स के एंगल से देखें तो। आज के वीडियो में आइए समझने की कोशिश करते हैं।
First in-person Quad summit in Washington, D.C.
Quad देशों के नेताओं ने समकालीन मुद्दों पर चर्चा की।
Situation in Afghanistan, emerging challenges in South Asia and the Indo-Pacific.
The manufacture and supply of COVID-19 vaccines, addressing the climate crisis, the urgency of climate action, and partnering on emerging technologies and cyberspace cooperation, among other aspects.
Quad शब्द आता है क्वाड्रिलेटरल से। आपने स्कूल में पढ़ा ही होगा, क्वाड्रिलेटरल एक फोर साइडेड फिगर को कहते हैं, जैसे कि स्क्वायर। तो सिमिलरली Quad एक स्ट्रैटेजिक डायलॉग है, एक जियोपॉलिटिकल ग्रुप है चार देशों के बीच, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए। और क्यों ये ग्रुप शुरू किया गया था, इसके पीछे एक बड़ी ही दिलचस्प कहानी है। दिसंबर 2004 की बात है कि इंडियन ओशन में एक भयानक अर्थक्वेक आता है समुद्र के नीचे। यह अर्थक्वेक मेजर किया जाता है 9.1 टू 9.3 ऑन द स्केल, यानी one of the deadliest earthquakes ever recorded. इसका एपिसेंटर इंडोनेशिया के पास होता है और इसकी वजह से एक भयंकर सुनामी क्रिएट होता है। यह सुनामी तबाही मचा देता है तमिलनाडु, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में इंडिया के साथ ही साथ मालदीव्स, नेबरिंग कंट्रीज जो हो गई Sri Lanka, Bangladesh, Myanmar, South East Asian countries, Indonesia, Thailand, यहां तक कि African countries Tanzania, Somalia, South Africa तक भी इसका असर दिखता है। अगर आपकी एज मेरे ही जितनी है तो आपने भी इसके बारे में बचपन में न्यूज में बहुत सुना होगा 2004 के अराउंड। इस सुनामी की वजह से लाखों लोग या तो मारे जाते हैं या घायल हो जाते हैं या मिसिंग चले जाते हैं। दिसंबर 29 को US president George Bush announce करते हैं कि इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया साथ में मिलकर एक इंटरनेशनल कोalition सेटअप कर रहे हैं ताकि बड़े स्केल पर रेस्क्यू और रिहैबिलिटेशन एफर्ट को कोऑर्डिनेट किया जा सके। इंडियन डिफेंस फोर्सेस यहां पर एक मेजर रोल प्ले करती हैं। हजारों आर्मी ट्रूप्स, नेवी शिप्स और एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर्स लग जाते हैं मिसिंग लोगों को ढूंढने और घायल लोगों की मदद करने, अलॉन्ग विथ यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया की मदद से।
यहीं पे ही दोस्तों फाउंडेशन ले होती है quad group की। लेकिन फॉर्मली कहें तो इस ग्रुप को करीब दो साल बाद कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। दिसंबर 2006 में हमारे इंडिया के prime minister doctor Manmohan Singh official visit पर होते हैं जापान में। डॉक्टर मनमोहन सिंह के साथ उनकी वाइफ मिसेस गुरशरण कौर भी होती हैं और एक हाई लेवल डेलीगेशन भी होती है। एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी करी जाती है इंडिया और जापान के द्वारा कि वो तैयार हैं इंडो पैसिफिक के एरिया में लाइक माइंडेड कंट्रीज के साथ एक डायलॉग शुरू करने के लिए। इस वक्त जापान के प्रधानमंत्री होते हैं शिंजो आबे और शिंजो आबे ही इस आइडिया को आवाज देते हैं, इनकरेज करते हैं, the arc of freedom and prosperity. और हम सब जैसे जानते हैं दोस्तों, फ्रीडम यानी आजादी एक ऐसी चीज है जो चाइना के खिलाफ है, एंटी चाइनीज है अपने आप में ही, क्योंकि चाइना में आजादी से वहां की सरकार को सख्त नफरत है। तो शुरुआत से ही क्योंकि quad group को बनाया गया था on the basis of freedom and prosperity, इसे हमेशा चाइना के बढ़ते इन्फ्लुएंस के अगेंस्ट एक काउंटर की तरह देखा जाता था जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स के द्वारा। हालांकि इस चीज को कभी भी किसी देश ने ओपनली एडमिट नहीं किया है आज तक इन चारों देशों में से कि ये चाइना के खिलाफ एक ग्रुप बनाया जा रहा है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये चाइना के बढ़ते इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए ही बनाया गया है। तो quad group की पहली मीटिंग हुई थी मई 2007 में, जब Australian prime minister John Howard, Indian prime minister Manmohan Singh, Japanese prime minister Shinzo Abe और अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट डिक चेनी मिले थे एक इनफॉर्मल मीटिंग में फिलीपींस में। उस वक्त एशियान रीजनल फोरम की मीटिंग भी चल रही थी, तो उसी मीटिंग के साइड में हटके इन्होंने एक ये इनफॉर्मल Quad मीटिंग करी थी। उसके बाद अगस्त 2007 में शिंजो आबे इंडिया आए थे, उन्होंने इंडियन पार्लियामेंट को एड्रेस किया था और एक बार फिर से उन्होंने बात करी थी confluence of the two seas की, कि इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन साथ में मिल रहे हैं, एक ये डायनेमिक कपलिंग है फ्रीडम और प्रॉस्पेरिटी की। अब quad group को दोस्तों मिलिट्री के पर्सपेक्टिव से भी काफी देखा जाता है, क्योंकि उसके सिर्फ एक महीने बाद सितंबर 2007 में चारों Quad देशों ने एक साथ में मिलकर नेवी की एक्सरसाइज कंडक्ट करी थी इंडियन ओशन में। और जब यह हुआ था तो चाइना ने इसके अगेंस्ट एक डिप्लोमेटिक प्रोटेस्ट किया था इन चारों देशों के खिलाफ, और चाइना के प्रोटेस्ट के बाद से ही यह quad group फेल होना शुरू हो गया। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने अपनी पीएम की पोस्ट से रिजाइन कर दिया, क्योंकि वो एक डिजीज से काफी स्ट्रगल कर रहे थे, तो पर्सनल प्रॉब्लम्स की वजह से उन्होंने रिजाइन कर दिया। दिसंबर 2007 में ऑस्ट्रेलिया भी पीछे हट गया, जब ऑस्ट्रेलिया के पास एक नए प्रधानमंत्री आए केविन रड नाम से। केविन को लगा कि quad group Australia के स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट को सूट नहीं करता है, तो उन्होंने अनाउंस कर दिया कि ऑस्ट्रेलिया अब से Quad डायलॉग में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। और इसी से ही देखते ही देखते quad group 1.0 का सत्यानाश हो गया। हालांकि बाद में केविन रड ने बताया था 2019 के एक आर्टिकल में कि जब वो 2008 में जॉर्ज बुश से मिलने गए थे तो जॉर्ज बुश ने कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया ज्यादा quad group को लेकर। और काफी सारे एक्सपर्ट्स का मानना था कि यूएस एक्चुअली में एक कदम पीछे हट गया quad group से, क्योंकि उस वक्त में यूएसए चाइना का सपोर्ट चाहता था यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल में, जब वो ईरान के अगेंस्ट सैंक्शंस डिक्लेयर करने की बात थी तो। और जैसा मैंने बताया, क्योंकि चाइना quad group के अगेंस्ट था तो यूएसए पीछे हट गया।
लेकिन इसके बाद शुरुआत होती है दोस्तों Quad 2.0 की। 2017 में करीब 10 साल बाद Quad वापस उभर के आता है। 2017 में यूएस के प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप, इंडिया के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी और जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे की वापसी होती है जब वो वापस से पीएम की पोस्ट पर आ जाते हैं 2012 के बाद से। ये तीनों लीडर्स एक बार फिर से फिलीपींस में मिलते हैं जब एशियन समिट चल रही होती है। तो तीनों लीडर्स ने ट्रेडिशनल फिलिपिनो शर्ट पहनी होती है। यहां Quad की ऑफिसर लेवल मीट होती है, लेकिन ये तीनों लीडर्स एशियन समिट के लिए आए हुए थे। यूएस की तरफ से स्टेटमेंट आती है कि Quad एक कोऑपरेशन है शेयर्ड डेमोक्रेटिक वैल्यूज और प्रिंसिपल्स को लेकर। और जैसा कि हम जानते हैं डेमोक्रेसी की कोई भी बात करने का मतलब है कि आप चाइना के अगेंस्ट जा रहे हो, एक एंटी चाइना स्टांस लेने लग रहे हो। तो एक तरफ से इनडायरेक्टली ये फिर से चाइना के अगेंस्ट इशारा किया जा रहा है। लेकिन इंडिया की तरफ से जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आती है वो कहती है कि ये ग्रुप किसी भी दूसरे देश के अगेंस्ट नहीं है। और ऑस्ट्रेलियन साइड की तरफ से स्टेटमेंट आती है कि Quad group के मायने हैं उनके लिए freedom of navigation and overflight and maritime security in the Indo Pacific region. Quad 2.0 को अगर मिलिट्री के पर्सपेक्टिव से देखें तो एक बारी फिर से यादें ताजा करी जाती हैं 2007 की, जब नवंबर 2020 में ये चारों देश एक बारी फिर से जॉइंट नेवी एक्सरसाइज कंडक्ट करते हैं। पिछली बार की तरह इस बार भी चाइना ऑब्जेक्शंस रेस करता है। ये कहता है कि इस Quad group की वजह से इंडो पैसिफिक एरिया पर खतरा पहुंचता है, ये चारों कंट्रीज अपनी मिलिट्री का इस्तेमाल कर रही हैं इस एरिया में, ये अच्छा नहीं है। सितंबर 2020 में शिंजो आबे फिर से रिजाइन कर देते हैं पीएम की पोस्ट से अपनी बिगड़ती हेल्थ को लेकर। और मार्च 2021 में पहली लीडर लेवल Quad मीटिंग होती है, लेकिन ऑब्वियसली कोरोना वायरस की वजह से ये कंट्रीज के लीडर एक दूसरे के देश में ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं, तो ये जो मीटिंग होती है ये वर्चुअली करी जाती है। Indian prime minister Narendra Modi, American president Joe Biden, Australian prime minister Scott Morrison और Japanese prime minister Yoshihide Suga के द्वारा। इस मीटिंग में यह पहली बार होता है कि चार अलग-अलग स्टेटमेंट्स दिए जाने की जगह एक सिंगल स्टेटमेंट दी जाती है इन चारों देशों के द्वारा Quad summit में। कोविड 19, क्लाइमेट चेंज, सिक्योरिटी चैलेंजेस जो इस रीजन को फेस करने पड़ रहे हैं, इन तीनों चीजों को एक नया पर्पस बताया जाता है इस Quad group के पीछे। यह कहा जाता है कि ये चारों कंट्रीज इंडो पैसिफिक रीजन में कोशिश करेंगी democratic values, free open rule based order, inclusiveness और हेल्थ एस्टेब्लिश करने की। और इसके बाद आते हैं हम सितंबर 2021 में, जब पहली in person Quad leader meet होती है। ये चारों देशों के जो लीडर्स हैं फिजिकली एक्चुअली में मिल पाते हैं। चाइना कॉन्स्टेंटली इस Quad group को अटैक करता है, क्रिटिसाइज करता है, ये कहते हुए कि यहां पर एक एशियन नेटो बनाने की कोशिश करी जा रही है, इन चारों देशों के द्वारा एक मिलिट्री अलायंस बनाने की कोशिश करी जा रही है। लेकिन इंडिया ने इन क्रिटिसिज्म्स को हमेशा रिजेक्ट किया है। जैसे कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर ने कहा था कि नेटो एक कोल्ड वॉर की टर्म है, पुरानी टर्म हो चुकी है और Quad हमेशा फ्यूचर में देखता है, जो ग्लोबलाइजेशन के जमाने को रिफ्लेक्ट करती है। Quad group एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करेगा world security, climate action, technological cooperation और सप्लाई चेन जैसे इश्यूज पर।
हमारा Quad इंडो पैसिफिक देशों की बड़ी मदद करेगा। सप्लाई चेन हो या वैश्विक सुरक्षा हो, क्लाइमेट एक्शन हो या कोविड रिस्पांस या फिर टेक्नोलॉजी में सहयोग, इन सभी विषयों पर मुझे अपने साथियों से चर्चा करते बहुत खुशी होगी।
अब इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह है दोस्तों कि करीब 10 दिन पहले इस मीटिंग से एक और अलायंस की फॉर्मेशन होती है जिसे नाम दिया जाता है ऑकुस, ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएसए। इस इनिशिएटिव के अंदर ऑस्ट्रेलिया न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स बनाएगा यूएस और यूके की मदद से। फ्रांस की सरकार इस चीज से बहुत नाराज हो जाती है क्योंकि एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट वो लूज कर देते हैं सबमरीन्स बनाने का ऑस्ट्रेलिया के साथ, और उन्हें लगता है कि यूएसए ने उन्हें बैकस्टैब किया है। लेकिन इस ऑकस ग्रुप को Quad group के सेंस में देखना बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि काफी लोग क्रिटिसाइज करते हैं कि क्यों इंडिया और जापान को लीव आउट कर दिया इस ऑकस अलायंस से। इस सवाल को एक्चुअली में व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी के सामने भी उठाया गया था कि क्या यूएसए जो यूके और ऑस्ट्रेलिया के साथ इस लेवल पे कोऑपरेट करने की सोच रहा है, क्यों नहीं वो इंडिया और जापान को भी इंक्लूड कर लेते। तो उनके प्रेस सेक्रेटरी ने इस सवाल का जवाब काफी मजाक मजाक में दिया था कि अगर ऑकस के अंदर जापान और इंडिया जुड़ जाएँगे तो ऑकस का नाम क्या बनेगा, जॉकस या फिर जय ऑकस। चलो इस ग्रुप से इंडिया को लीव आउट करना शायद कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन एक और अलायंस है जो अमेरिका के द्वारा बनाई जा रही है जो इंडिया के लिए काफी प्रॉब्लमैटिक हो सकती है। यूएसए ने पिछले महीने एक और क्वाड्रिलेटरल ग्रुपिंग की अनाउंसमेंट करी थी। वो Quad group बनाया गया है यूएसए, अफगानिस्तान, उज्बेकिस्तान और पाकिस्तान के बीच में। यूएसए ने इस नए Quad group को बनाया ये कहते हुए कि एक डिप्लोमेटिक प्लेटफॉर्म बनेगा अफगानिस्तान के पीस प्रोसेस के लिए, और इंडिया को इस चीज से लीव आउट कर दिया गया। इसे देखकर तो यही लगता है कि यूएस वर्ल्ड पीस के लिए कम, वर्ल्ड टेंशन के लिए ज्यादा काम करता है। ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन्स बेचना, इंडिया पाकिस्तान को हथियार बेचना, बस ऐसा लगता है कि ये यही चाहते हैं कि कोई ना कोई इनके हथियार खरीदने वाला इन्हें मिलता रहे। अगर इंडिया सही में काउंटर करना चाहता है चाइना के इन्फ्लुएंस को तो Quad group काफी नहीं होने वाला, क्योंकि चाइना का एक तरफ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है जो इतनी मेजर चीज है जिसमें बहुत सारी नेबरिंग कंट्रीज के साथ मालदीव्स, बांग्लादेश और श्रीलंका में भी इन्वेस्टमेंट चलने लग रही है चाइना की। अफगानिस्तान को लोन्स देने की बात करी जा रही है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाया जा रहा है। इंडिया को रिप्लेस कर दिया है चाइना ने as a major trading partner of many South Asian countries. तो इन सब चीजों को देखते हुए Quad group को काफी और काम करना पड़ेगा, कड़े कदम उठाने पड़ेंगे अगर वो सही में चाहता है कि Quad एक लॉन्ग लास्टिंग सोल्यूशन बन पाए चाइना के बढ़ते इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए। नहीं तो Quad group नाम नाम का डायरेक्शनलेस ग्रुप रह जाएगा जो बाद में जाकर शायद फिर से बिखर जाए। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा दोस्त। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।